बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। In Kitchen With Hania में आज हम बनाएंगे मिक्स dry fruit cake, बिल्कुल ही सिंपल और मज़ेदार रेसिपी। चलें अब हम शुरू करते हैं। चार अंडे हम मशीन में डालेंगे और तकरीबन मशीन दो मिनट के लिए हम ऑन करेंगे। और अगर आपके पास मशीन नहीं है तो कोई मसला नहीं है, आप हाथ से भी इसको बीट कर सकते हैं। हाथ से तकरीबन चार या पाँच मिनट में ये अच्छे से हो जाएगा। और जैसे ही इसका थोड़ा सा कलर चेंज होगा तो हम इसमें शुगर ऐड करना शुरू कर देंगे। और शुगर मैंने तकरीबन 240 ग्राम ली है और इसको हमने एक साथ नहीं डालना, इस तरह एक एक चम्मच करके हम इसमें डालेंगे। सबसे पहले हम मैदा लेंगे 350 ग्राम, उसमें हम बेकिंग पाउडर वन टेबलस्पून डालेंगे और साथ में हम टू टेबलस्पून जो है वनीला शुगर डालेंगे। In Kitchen With Hania की रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली हर अच्छी वीडियो आप तक पहुंच सके। अब हम इसमें ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल मैंने लिया है 150 मिलीलीटर और इसे हम तकरीबन चंद सेकंड के लिए मशीन को ऑन करेंगे। और साथ में मैं इसमें दही डालूंगी 170 ग्राम। इससे केक बहुत ही सॉफ्ट और मज़े का बनेगा। अब हम इसमें मैदा ऐड करेंगे थोड़ा थोड़ा करके, एक साथ नहीं डालना, ऐसे एक दो चम्मच फिर थोड़ी देर के बाद एक दो चम्मच, ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए, गुठलियाँ ना बने। और हाथ से भी ये मुश्किल नहीं है, आसानी से हो जाएगा। हमने इसे बहुत अच्छे से मिक्स करना है। ये देखें बहुत ही स्मूथ सा मिक्सचर तैयार होना चाहिए। आप देख लें बिल्कुल इस तरह क्रीमी सा होना चाहिए। अब हम इसमें मिक्स ड्राई फ्रूट डालेंगे 200 ग्राम और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे चम्मच की मदद से। और फिर मैं इसको दो दरमियाने साइज़ के सांचे लूँगी, उसमें डालूँगी। आपने इसको बहुत ज़्यादा भर के नहीं डालना क्योंकि जब बेक होगा तो ये फिर फूल के बाहर आएगा, तो इसलिए आपने इसको आधे से भी थोड़ा सा कम ही रखना है। और मैंने टेन मिनट प्री हीट ओवन कर लिया था वन एटी डिग्री पे और इसको पचपन मिनट के लिए हम बेक करेंगे।
ठीक पचपन मिनट के बाद हम इसकी फ़ाइनल लुक देखेंगे। पचपन मिनट से ज़्यादा नहीं रखिएगा। ओवन से निकालने के बाद कम से कम तीन से चार घंटे आपने इसको ठंडा होने के लिए रख देना है। गरम गरम को बिल्कुल नहीं काटिएगा। और In Kitchen With Hania की रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दिए। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।